न्यूज लीडर्स की हर खबर पाने के लिए सस्क्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। प्रशान्त कुमार सिंग ने भी तेंदुए को मानने की पुष्ची की है। करीब तीन से च्वार साल के तेंदुए ने अच्वानक जवंगल में ग्रामेणों में शिक डाबर पर हमला कर दिया था। प्रशान्त कुमार सिंग ने मेडिया से तेंदुए की हत्या की पुष्ची की है। सूचना मिली है कि एक ग्रामेण पर तेंदुए ने हमला कर दिया था। उसके बाद आक्रोशत ग्रामेणों ने तेंदुए को मार डाला जाच की जवा रही है। मौके पर डाउक स्कुआड की टीम रवाना की गई है तेंदुए का पोस्ट मॉटम भी कराया जुएगा फिर मौत का कारण इस पस्च होगा। तेंदुए के मौ और अन्य जगा खून मिला है जिससे लग रहा है कि तेंदुए पर हमला किया गया है। जाच के बाद ही पूरा खुलासा होगा। जाच के बाद कारवाही की जाएगी जो भी दोशी होगा उसके खलाफ मुकदमा दर्च कराएंगे। इदर ग्रामिर घायल ने भी तेंदुए के हमले की पुस्ची की है। जिरन्या से शिवशंकर राठोर के साथ हासम खत्री की रपोर्ट। प्रइन के लिए इसे गाड़े से भिजना था ना ? आपका लड़्च कर आशब ढकार चाल को जना लुक्त खत्री की होगा ने पुझ से मत्रह में या वप यह सुभई ख़वर आई थी वहां तेंदुए पड़ा मिला है चैनपूर के पास है तो उसके मुह पे भी चोट के निशान है एक ग्रामीड की भी सूचना है और घायल हुए है उससे तो संभातर ग्रामीडों ने उसको मारा है ऐसा लग रहा है देखिए इस पकार पर जटना है तेंदुए को मूँ पे निशान है अब जैसे ही पता चल जाता है जाँच में हमारे की किसने मारा कैसा है तो उस पर केस दर्च करके करवाई करेंगे हम लोग अमर तीन-चार साल है अभी क्या करवाई चल रहेंगे अभी तो हम लोगों ने डॉग स्कॉर्ड को बुलाया है डॉग स्कॉर्ड आ जाएगा उसके बाद फिर आगे करवाई बढ़ेगी पी-म क्यों उसके बाद पी-म होगा डॉग स्कॉर्ड के बाद